Yes students, again a very good morning to all of you. तो बच्चे EVS में हम कर रहे हैं लेसन नंबर वन जिसका नाम है Poonam's Day Out. इसमें हम कुछ एक्सरसाइज जो हैं प्रीवियस पेजेस वो कर चुके हैं, जैसे कि ये पेज नंबर टू है, इसके आंसर्स मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में करवा दिए हैं। उसके बाद ये पेज नंबर थ्री थ्री है, ये भी हम कल कर चुके हैं। And now move on to page number four. Page number four में क्या है, आपको कुछ एनिमल्स की पिक्चर्स दे रखी हैं और ऊपर क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, look at the pictures given below, कि जो नीचे पिक्चर्स दी गई हैं आपको उनको ध्यान से देखें। Colour the animals that do not live in your house. और क्या करना है, पिक्चर्स को ध्यान से देखने के बाद colour the animals that do not live in your house. उन एनिमल्स में कलर भरना है, रंग भरना है जो हमारे घर में नहीं रहते, ठीक है। तो जो घर में रहते हैं उनको हमने ऐसे ही छोड़ देना है, और जो हमारे घर में नहीं रह सकते, जैसे कि एलिफेंट, एलिफेंट हमारे घर में नहीं रहता, ये वाइल्ड एनिमल है, तो हम इसे कलर कर देंगे। ये अपने बुक में ही करना है। Okay class, move on to page number five. इसमें क्या दिया गया है, here are some incomplete pictures of animals. यहाँ पे कुछ तस्वीरें आपको दी गई हैं जो कि इनकम्प्लीट हैं, यानी कि पूरी नहीं हैं। तो आपने क्या करना है, इनको कंप्लीट करना है। जैसे कि ये डॉग है, ये फ़िश है और ये कॉकरोच जैसा एक इंसेक्ट है। आपने इसको कंप्लीट करना है। जो जो भी इसमें कमियां रहती हैं, जैसे कि इसकी टेल रहती है, यहाँ से पाँव यहाँ से जोड़ देना है, या इसके विंग्स बनाने हैं। तो इनको कंप्लीट करने के बाद आप उनका नीचे नाम लिखेंगे कि वो क्या चीज़ है। इसको भी आपने बुक में ही फिल करना है। उसके बाद नीचे क्या है, who am आई, इसका मतलब है कि मैं कौन हूँ। जैसे कि क्या दे रखा है आपको, एक क्रॉसवर्ड दे रखा है। इस क्रॉसवर्ड में एक एक आंसर छुपा हुआ है और आपने क्या करना है, उस आंसर को ढूंढ के उसके अराउंड सर्कल लगाना है। जैसे कि फर्स्ट है, रीड करने जा रही हूँ मैं, banana is what I love eating, I spend my time jumping and leaping. तो क्या बोल रहे हैं कि मुझे खाने में क्या पसंद है, किससे मुझे बहुत ज़्यादा प्यार है, बनाना से। और मुझे अपना टाइम जंपिंग, कूदने में, इधर उधर लेट के भागने में अच्छा लगता है, मैं अपना टाइम उसमें गुजारता हूँ। तो जो केले खाता है और बहुत जंपिंग करता है वो कौन है, वो है मंकी।
ये बुक में आपको एक एग्जाम्पल सॉल्व करके दे रखी है, M O N K E Y. आप इसको इस तरह से सर्कल कर देंगे जैसे कि आपको करके दिखा रखा है। सो फर्स्ट का आंसर है मंकी, तो मंकी के पास मैंने वन लिख दिया है क्योंकि ये फर्स्ट जो है क्रॉसवर्ड इसका आंसर है। नेक्स्ट है on the walls webs I weave where insects stick and can not leave. Wall क्या होती है? दीवारें। तो ये बोल रहा है कि मैं दीवारों के ऊपर वेब आई वीव, वेब क्या होते हैं? बड़े बड़े जाले जो होते हैं, मकड़ी के जाले जो होते हैं वो बनाता हूँ। वेयर इंसेक्ट्स, जो कीड़े मकोड़े होते हैं छोटे छोटे, जैसे कि चींटियाँ होती हैं, ठीक है, बड़े कीड़े होते हैं, वो स्टिक, स्टिक का मतलब होता है चिपक जाना या फंस जाना, वो उसमें फंस जाते हैं। एंड can not leave, वो उस वेब में चिपक जाते हैं और फिर बाहर नहीं निकल पाते। तो कौन है जो दीवारों पे बड़े बड़े जाले बनाता है? उसका नाम है, इसमें से ढूंढा है हमने S P I D E R, that is spider. तो यहाँ पे हम टू नंबर लिख देंगे। सेकंड का आंसर है spider. Move on to number three. I remain awake the whole night and go to sleep in broad daylight. तो ये बोल रहा है कि मैं अवेक का मतलब क्या होता है? जागना। होल का मतलब होता है कंप्लीट। नाइट का मतलब होता है रात। तो पहली लाइन का मतलब है कि मैं पूरी रात जागता हूँ। And go to sleep, sleep होता है सोना, और मैं सोने कब जाता हूँ? ब्रॉड डे लाइट में, जब पूरा दिन भर इतनी ज़्यादा रोशनी आ जाती है, दिन आ जाता है, पूरा सुबह हो जाती है, तो मैं पूरा दिन डे लाइट में सोता हूँ। तो मैं कौन हूँ? मैं हूँ उल्लू, यानी कि मेरा नाम है आउल, ओ डब्ल्यू एल। तो हम इसको इस तरह से सर्कल करेंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे नंबर थ्री, क्योंकि ये थर्ड आंसर है। Number four, croak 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 is my sound. तो मैंने कल आपको एनिमल्स की साउंड करवाई थी, आपको पता है कि क्रॉक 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 किसकी साउंड होती है? इन वाटर और on land I am found. तो वाटर में या लैंड में, मतलब पानी में भी और ज़मीन में भी आप मुझे देख सकते हो, पा सकते हो। और मेरी आवाज़ क्या है? क्रॉक क्रॉक क्रॉक। तो मैं कौन हूँ? मैं हूँ frog, F R O G. My name is frog.
यहाँ तक आएगा बेटा इसका F R O G frog. तो मेरा नाम है फ्रॉग। तो यहाँ पे हम फोर नंबर लिख देंगे क्योंकि ये फोर्थ का आंसर है। Next, I appear after rainfall, have no feet so I crawl. उन्होंने बोला कि मैं बारिश के बाद आता हूँ। I appear after rainfall, have no feet so I crawl. मेरे पाँव नहीं हैं इसलिए मैं क्या करता हूँ, रेंगता हूँ। उन्होंने बोला कि मैं बारिश के बाद आता हूँ और मेरे पाँव नहीं हैं इसलिए मैं ऐसे ऐसे ज़मीन पे रेंग के चलता हूँ। ओके, तो मैं कौन हूँ? मैं हूँ snail, S N A I L. जैसे स्नेल हम किसको बोलते हैं बेटा, जो छोटे छोटे स्नेक्स की तरह होते हैं, सांप की तरह रेंग के चलते हैं, वो अर्थवॉर्म होते हैं, उसी तरह से स्नेल्स होते हैं छोटे छोटे। तो कौन है वो जो बारिश के बाद निकल जाते हैं ब्राउन कलर के बहुत सारे, और वो चल नहीं सकते क्योंकि उनके पाँव नहीं हैं, तो इसीलिए वो रेंगते हैं। तो उनका नाम है स्नेल। यहाँ पे हम नंबर फाइव लिख देंगे क्योंकि ये फिफ्थ आंसर है। Last question, slow and steady is my pace, I always win when there is a race. तो जब जो बहुत ही ज़्यादा स्लो चलता है, धीरे धीरे चलता है, लेकिन स्टेडी का मतलब होता है कॉन्टीन्यूअस, जो रुकता नहीं है, बेशक वो धीरे चलता है लेकिन वो कभी रुकता नहीं है, ठीक है, उसका पेस है ये। I always win, वो हमेशा जीतता है। When there is a race, जब भी कोई रेस होती है तो वो हमेशा जीतता है, क्योंकि चाहे स्लो ही सही लेकिन वो कॉन्टीन्यूसली चलता रहता है। जैसे कि हम पढ़ाई करते हैं, एक दिन मान लो सभी बच्चे सपोज करो कि हमने फाइव आवर्स स्टडी की, मतलब हमने पाँच घंटे की पढ़ाई की और उसके बाद हमने पाँच दिनों तक कोई भी पढ़ाई नहीं की, कोई बुक नहीं खोली, हमने कुछ लर्न नहीं किया, हमने कुछ नहीं लिखा। और एक बच्चा है जो डेली डेली एक एक घंटा पढ़ते जा रहा है, तो वो क्या कर रहा है, रोज़ नई नई चीज़ें सीख रहा है, रोज़ अपनी बुक से लिंक अप हो रहा है, उन्हें खोलता है, उन्हें पढ़ता है। तो जो पाँच घंटे वाला है वो तो सिर्फ एक दिन ही पढ़ेगा, तो वो एग्ज़ाम्स के पास जाते जाते सब कुछ भूल जाएगा। तो इसी तरह से जो टॉर्टॉइज होता है, कछुआ होता है, वो बेशक धीरे चलता है लेकिन वो चलते चलते निरंतर चलते चलते जल्दी पहुंच जाता है। जैसे कि आपने वो स्टोरी सुनी होगी खरगोश और कछुए वाली, अगर नहीं सुनी तो आप अपने पेरेंट्स से सुन सकते हैं, वो बहुत अच्छी स्टोरी है। तो कौन है जो धीरे धीरे चलता है लेकिन लगातार चलते जाता है और जब भी कोई रेस होती है तो वो फर्स्ट आता है, तो उसका नाम है tortoise. T O R T O I S E, tortoise मैंने कछुआ। तो यहाँ पे हम नंबर सिक्स लिखेंगे क्योंकि ये सिक्स्थ आंसर है।
तो ये है आपका पेज नंबर फाइव, इसको आपने अपनी बुक में ही करना है। और ये था आपका पेज नंबर फोर। इसमें जो एनिमल्स आपके घर में नहीं रहते हैं आपने उनको कलर करना है और बाकियों को छोड़ देना है। तो ये दो पेज आपका आज का होमवर्क है। नीट एंड क्लीन इसे करें और लर्न भी करें। Thank you class, have a nice day to all of you.